हेलो बच्चों, आइए आज हम इस वीडियो में हिंदी विषय के अंतर्गत अपनी वर्णमाला के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। कोई भी भाषा बच्चों सीखने और बोलने के लिए हमें वर्णों की सहायता लेनी पड़ती है है ना? वर्णों की सहायता से ही हम कुछ बोल सकते हैं और लिख सकते हैं। अब हिंदी बोलने के लिए हम देवनागरी लिपि का उपयोग करते हैं। तो हमारी जो देवनागरी लिपि है वो क्या है, उस वर्णमाला के बारे में हम जानेंगे। वर्णमाला दो शब्दों को जुड़कर बना हुआ है, वर्ण और माला। तो उसे कहते हैं वर्णमाला, वर्णों को एक साथ लिखना। इन्हीं वर्णों को मिलाकर हम शब्द बनाते हैं और शब्द से वाक्य और वाक्य से पूरा लेख या कहानी तैयार होता है। तो हमारी हिंदी की जो वर्णमाला है उसकी जानकारी आप लोग को है। आज हम उसके बारे में विस्तार से यहाँ पर जानकारी प्राप्त करेंगे। अब बच्चों, वर्ण जब हम दो वर्ण को मिलाते हैं तो एक शब्द बनता है। जैसे यहाँ पर देखिए, आम, कमल, भारत, गुड़िया आदि। इन जो ये जो शब्द हैं इनमें कई वर्णों को मिला के हमने उसका उपयोग करके एक शब्द तैयार किया है, है ना। आम, देख रहे हैं आप लोग, यहाँ पे आ स्वर है और म व्यंजन है। कमल, कमल, अब सब में अस्वर जुड़ा हुआ है और व्यंजन का उपयोग करके हमने शब्द को तैयार किया है। तो इसी प्रकार बच्चों, आज हम वर्णमाला के अंतर्गत सबसे पहले स्वर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। भाषा मानव जाति को एक वरदान के रूप में प्राप्त हुआ है। संसार के समस्त प्राणियों में मनुष्य ही सर्वश्रेष्ठ प्राणी है। उसकी श्रेष्ठता का महत्वपूर्ण आधार उसकी भाषा है। आप लोग देखिए बच्चों, मनुष्य ही बोल पाता है, लिख पाता है और अपनी भावनाओं को भाषा के द्वारा व्यक्त कर पाता है। आप लोग देखते हो जानवर बोल पाते हैं क्या? नहीं। अपनी भाषा में वो एक दूसरे से अपनी भावनाओं को ज़रूर व्यक्त करते होंगे, लेकिन हम उनकी भावनाओं को नहीं समझ सकते। तो भाषा ऐसा जो वरदान है मनुष्य को मिला है, उसके द्वारा ही हम अपनी भावनाओं को, अपने विचारों को एक दूसरे के पास पहुंचाते हैं, आदान प्रदान करते हैं और एक दूसरे की भावनाओं को समझते हैं। भाषा द्वारा मनुष्य अपने भावों विचारों को समाज के अन्य लोगों तक पहुंचाता है, है ना। आप लोग जानते हो ना, हम भाषा के द्वारा ही तो बात करते हैं। भाषा के लिए हमें वर्णों की सहायता लेनी पड़ती है। अब भाषा को बोलना है तो किसकी सहायता लेनी पड़ेगी? वर्णों की। और वो वर्ण क्या है आप लोग अच्छी तरह जानते हो। हमारे स्वर और व्यंजन को मिला के, है ना, अक्षर जो हैं हमारे अ से लेके ज्ञ तक, इन वर्णों की सहायता से हम हिंदी भाषा बोलते और लिखते हैं। हिंदी भाषा भारत की सांस्कृतिक एकता, जन जागरूकता एवं सामाजिक संपर्क की भाषा है। इसकी लिपि क्या है? देवनागरी लिपि। जिस रूप में ध्वनि या चिन्ह वर्ण में लिखे जाते हैं उन्हें हम लिपि कहते हैं।
जो ध्वनि, जो वर्ण है, उसे हम जब लिखते हैं या पढ़ते हैं तो वो क्या कहलाते हैं? लिपि कहलाते हैं। ध्वनि जो है वो चिन्ह या वर्ण में जब हम उसको लिखते हैं तो क्या कहलाती है वो? लिपि। और हम हिंदी में कौन सा लिपि पढ़ते हैं? देवनागरी लिपि, है ना? उसी तरह आप लोग अंग्रेजी में रोमन लिपि पढ़ते हो, अब पंजाबी में आ जाओगे तो गुरुमुखी लिपि होती है, वो पढ़ा जाता है। इसी प्रकार से हम किस भाषा, हिंदी भाषा के अंतर्गत देवनागरी लिपि का उपयोग करते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई जो है ध्वनि है। सबसे छोटा रूप भाषा का क्या है? ध्वनि, जो हम लिखते हैं और जो पढ़ते हैं। ध्वनि को लिखित रूप में वर्ण द्वारा व्यक्त किया जाता है। वर्ण अर्थात स्वर और व्यंजन, अर्थात हमारी हिंदी भाषा की वर्णमाला, इसे ही हम देवनागरी लिपि कहते हैं। तो जो भाषा हम बोलते हैं उसकी शुरुआत कहाँ से होती है? वर्ण से। वर्ण ध्वनि की वह सबसे छोटी इकाई है जिसका खंड या टुकड़ा हम नहीं कर सकते। भाषा विज्ञान के अनुसार ध्वनियों को जिन चिन्ह द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? वर्णमाला कहते हैं। हम जिन चिन्हों के द्वारा एक दूसरे को लिख कर बोल कर कहते हैं, अपनी भावनाओं को बताते हैं, उसे क्या कहते हैं? हम वर्णमाला कहते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ तक आप लोग समझे कि वर्णमाला किसे कहते हैं। अब हम आ जाते हैं स्वर। स्वर के कितने भेद हैं, स्वर किसे कहते हैं, स्वर का उपयोग व्यंजन में मात्राओं के रूप में होता है, इसकी भी जानकारी आप लोग को है, परंतु यहाँ पर थोड़े विस्तार में और उसकी जानकारी हम प्राप्त करेंगे। ये बच्चों, पहले हम वर्ण की परिभाषा जानते हैं। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। जब हम वर्ण को व्यवस्थित समूह में एक साथ लिखते हैं तो उसे क्या कहते हैं? वर्णमाला। अर्थात वर्णों को जब हम एक साथ लिखते हैं तो उसे क्या कहते हैं? वर्णमाला। उच्चारण और प्रयोग के आधार पर हिंदी वर्णमाला के दो भेद हैं, एक स्वर और दूसरा व्यंजन। इसकी जानकारी आप लोग को है। स्वर किसे कहते हैं, व्यंजन किसे कहते हैं, अब इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। वर्णमाला की परिभाषा क्या है? आप लोगों को मैंने यहाँ पे बताया कि वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। कोई भी पूछ सकता है कि वर्णमाला की परिभाषा बताइए, स्वर की परिभाषा, व्यंजन की परिभाषा, आप लोगों को इसकी जानकारी होनी चाहिए और ये याद भी होना चाहिए। अब आते हैं स्वर की परिभाषा पर। स्वर उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण हम बिना किसी अवरोध के, बिना किसी रुके, बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से लेते हैं या उपयोग करते हैं, उन्हें हम कहते हैं स्वर।
स्वर में हम लोग लिखते समय तेरह स्वर लिखते हैं, लेकिन हिंदी में कुल ग्यारह स्वर हैं, दो और हैं, अंग और अह। इसे हम अनुस्वार और विसर्ग कहते हैं, इसे अयोगवाह भी कहते हैं, अर्थात यहाँ पर इसका योग नहीं है तो भी इसे स्वर में लिखा जाता है, अयोगवाह वर्ण कहा जाता है। इसके बारे में मैं आगे पढ़ाऊंगी। हमारा स्वर क्या है आप लोग देखिए, यहाँ पर हिंदी की स्वर्ण वर्णमाला के अंतर्गत स्वर कितने हैं? अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह। अंग, अह यहाँ पर अनुस्वार विसर्ग है, इन्हें स्वर में नहीं गिना जाता है, इन्हें अयोगवाह भी कहते हैं। और हमारे कुल ग्यारह स्वर हैं, आप लोग देखिए यहाँ पर। अब आ जाइए हिंदी वर्णमाला के अंतर्गत स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण में स्वर के कितने भेद हैं, ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर। एक और स्वर होता था बच्चों जो धीरे धीरे लुप्त होता जा रहा है, जिसका उपयोग अब नहीं होता है, जिसे कहते हैं प्लुत स्वर। ठीक है, जिसका उपयोग हिंदी में अधिकतर ना के बराबर होता है। जब हम किसी को पुकारते हैं या हम किसी मंत्र का जाप करते हैं तो प्लुत स्वर का उपयोग करते हैं, परंतु अधिकतर आप लोग ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर का उपयोग करते हो। यहाँ पर देखिए अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, गिनिए पूरा आप लोग। यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह स्वर आप लोगों को यहाँ पर दिए गए हैं। उनकी मात्राएं भी बताई गई हैं। अ का कोई मात्रा नहीं होता है, अ हमेशा वर्णमाला स्वर जो है, अस्वर जो है वो व्यंजन में हमेशा विद्यमान होता है।
बिना अ के अगर हमें व्यंजन लिखना होगा तो उसके नीचे हलंत लगाना पड़ेगा। हलंत लगाने पर वह आधा रूप हो जाएगा और हम व्यंजन का उच्चारण नहीं कर सकते स्वतंत्रतापूर्वक। यहाँ पर देखिए स्वर के भेद, ह्रस्व स्वर जिसे लघु स्वर छोटी मात्रा भी कहते हैं, दीर्घ स्वर बड़ी मात्रा और प्लुत स्वर। इस प्रकार स्वर के कितने भेद हैं? तीन भेद हैं। हिंदी में अधिकतर ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर का उपयोग किया जाता है। स्वर का उपयोग बच्चों जब हम व्यंजन के साथ करते हैं तो मात्रा के रूप में करते हैं, उसका रूप बदल जाता है। और अगर हम स्वतंत्र रूप से सिर्फ स्वर का उपयोग करते हैं किसी शब्द में तो वो स्वतंत्रतापूर्वक उसी रूप में लिखा जाता है। अब आते हैं स्वर का, ह्रस्व स्वर की परिभाषा। ह्रस्व स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं, जिस, जिसे हम लघु स्वर या छोटी मात्रा भी कहते हैं, जो कि हमारे चार हैं। देखिए यहाँ पर अ, इ, उ, री, ये हमारे ह्रस्व स्वर हैं, छोटी मात्रा वाले स्वर। ठीक है, आ जाते हैं अब दीर्घ स्वर की ओर। जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दो गुना, दुगुना
उससे दो गुना अधिक समय लगता है, उन्हें दीर्घ स्वर बड़ी मात्रा कहते हैं। यहाँ पे दिया है उदाहरण, देखिए आप लोग, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। ये जो है हमारे दीर्घ स्वर जो है वो पूरे सात हैं। इन्हें संयुक्त स्वर भी कहा जाता है क्योंकि ये दो स्वरों के मिल, दो स्वरों को मिलाकर बनाया गया है। और ह्रस्व स्वर जो पहले हमने पढ़ा उसे मूल स्वर भी कहते हैं, वो जैसा का तैसा बना हुआ हमारे सामने आया है। ठीक है, अब आ को देखोगे तो दो अ को मिला के आ बना है, मतलब दो अ दो छोटी मात्रा को मिलाकर एक बड़ी मात्रा बनी है, तो इसे हम क्या कहते हैं? बड़ी मात्रा कह सकते हो या दीर्घ स्वर भी कहते हैं या संयुक्त स्वर भी कहते हैं। प्लुत स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में तिगुना समय लगता है उन्हें प्लुत स्वर कहते हैं, मतलब दोनों से अधिक समय लगता है। हिंदी में इसका प्रयोग ना के बराबर होता है। इसका उपयोग किसी को पुकारने या माला जाप करने के लिए किया जाता है। जैसे अगर हम किसी को बुलाते हैं या आपकी माँ आपको बुलाती है तो आपका नाम अगर माला है तो सिर्फ माला नहीं कहेगी, आपको बुलाने के समय क्या कहेगी? माला इधर आओ, है ना। तो ला पे अधिक ज़्यादा समय लग रहा है तो वो क्या हो गया? प्लुत स्वर। यहाँ पे देखिए ओम, संगीता, इस प्रकार से ये सारे जो शब्द हैं इनके आगे जो आप लोग देख रहे हो चिन्ह लगा हुआ है, ये प्लुत स्वर होता है। ठीक है, जिसमें दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है। अब आ जाते हैं मात्रा। स्वर के बदले हुए स्वरूप को मात्राएं कहते हैं, या फिर स्वर का उपयोग व्यंजन के साथ जब किया जाता है तो मात्रा के रूप में किया जाता है, उसका रूप जो है वो बदल जाता है। देखिए अभी जैसे मैं उदाहरण बताऊंगी आपको।
यहाँ पर देखिए एक पहला शब्द देखिए भ, उसके साथ अ जुड़ा हुआ है, आ की मात्रा लगानी है तो आ की मात्रा लगेगी, देख रहे हो आ, बाद में उसके साथ में र, फिर उसके साथ अ और फिर त और फिर अ। इस प्रकार शब्द क्या बना? भारत। मतलब इसमें स्वर का उपयोग मात्रा के रूप में किया गया है। इसी प्रकार सूरत में देखिए, यहाँ पर बड़ी उ की मात्रा लगी है, फिर र, अ, फिर त, अ, इस प्रकार सूरत। यहाँ पर मामा, मामा में दोनों म में दोनों व्यंजन में क्या लगा है? आ की मात्रा लगी है। बिना मात्रा के यहाँ पर मैंने जो अंतिम शब्द बताया है वो है अजगर, लेकिन इसमें भी अ विद्यमान है। बिना अ के बच्चों मैंने यहाँ पर लिखा है, देखो सबके व्यंजन के नीचे हलंत लगा हुआ है। अगर हम बिना अ के व्यंजन लिखेंगे तो नीचे हलंत लगाना होगा, तो अ जो है वो हर व्यंजन में पहले से जुड़ा हुआ है, इसीलिए हम उसका उच्चारण कर पाते हैं। तो इस प्रकार मैंने यहाँ पर आपको स्वर के बारे में और स्वर के भेद के बारे में जानकारी दी। अब इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा, उसका उत्तर आप लोग को लिखना है। धन्यवाद बच्चों।